नमस्ते सलाम सहस्रियकाल तो चलिए देखते हैं कि आज वंदना जी अपनी रसोई में क्या बनाने वाली है जी हाँ आज वंदना जी बनाने जा रहे हैं वेजिटेवल रवा इडली की रेसिपी ये बहुत ही हेल्दी होता है इसे आप रिक्वास्ट में बनाकर या लंच में डिनर में कभी भी आप इसे बनाकर खा सकते हैं ये सुपर हेल्दी सुपर टेस्टी एं सुपर डिलिसियस रेसिपी है तो चलिए मैं इस रेसिपी को बनाना शुरू करती हूं ये रेसिपी मैं बहुत ही आसान तरीके से बनाऊंगी जिससे आपको बनाने में किसी तरीके से किसी तरीके की परिसानी ना हो तो चलिए मैं इस रेसिपी को बनाना शुरू करती हूँ मैं इस रेसिपी को बनाने के लिए मैं सबसे पहले सूजी को मैंने ये सूजी लिया हुआ है ये यह बारीक वाली सूजी है आपके पास अगर मोटी वाली सूजी हो तो आप ग्रेंडर जार के अंदर चला के थोरी दिर पीस लेंगे तो वो बारीक हो जाएगी सबसे पहले मैं इस सूजी को भूनने के लिए रोष्ट करूंगी मैं रोष्ट करने के लिए तरका लगाओंगी तरका लगाने के लिए मैंने लिया है हाफ टीए स्पुन उरत दाल, हाफ टीए स्पुन चना दाल और हाफ टीए स्पुन पिली जर्सवा है आप राई हो राई भी ले सकते हैं और थोरे से कड़ी लीफ है और कैसुनट्स काजू है तो चलिए मैं इसको भून कर तयार कर लेती हूँ मैं सबसे पहले मैंने गैस को ओ तेल डाल दिया है तेल जब गरम हो जाए तब मैं डाल दूँगी जब यह हलका सा भून जाए तब मैं डालूँगी कैसुनट्स और साथ ही मैं डाल दूँगी करी लिफ इनको बहुत ज़्यादा ड्राई नहीं करना जलाना नहीं है अब मैं डाल दूँगी रवा मैं डाल दूँगी वन एंड हाफ कब अब मैं इनको बिलकुल अच्छे तरीके से गोल्डन ब्राउन होने तक भूल लूँगी मैं लो फ्लेम पे ही भूने मैंने इस रवा को बिलकुल लो फ्लेम पे हलका सा गोल्डन ब्राउन होने तक भून लिया है इसको भूनने में लगभब चार से पांच मिनट लग चुका है अब यह भूनकर बिलकुल रेडी हो चुका है तो अब मैं गैस के फ्लेम को आफ कर दूंगी और इसे ठंडा होने दूंगी जब यह रून टंप्रेचर पर आ जाए तब मैं इसे दही के साथ मिक्स करूंगी मैं तो प्लीज आप मेरे इस वीडियो को पूरा लाश्ट तक देखें तब ही आपको पता चल पाएगा कि मैं इस रेसिपी को किस तरीके से बनाती हूँ तो चलिए मैं इसे ठंडा होने के बाद मैं आपसे मिलती हूँ अब यह बिल्कुल ठंडा हो चुका है तो अब चलिए मैं इसको दही के साथ मिक्स कर लेती हूँ मैंने सोजी लिया था दही लूँगी दही को अची तरीके से फेट लिया हुआ है अब इसको बिल्कुल अची तरीके से दही के साथ मिक्स कर लूँगी मिक्स करने के बाद मैं इसे कम से कम आधा से एक घंटा तक मैं फूलने के लिए इसे छोड़ दूँगी ताकि ये अच्छी तरीके से सूजी जो है फूल कर रेटी हो जाए, सॉफ्ट हो जाए मैंने इसे अब बिल्कुल अच्छी तरीके से मिक्स कर दिया है अभी ये बहुत जादा टाइट है तो मैं डाल दोगी क्योंकि सूजी को फूलने के लिए पानी भी चाहिए अब मैं सूजी को बिल्कुल अच्छी तरीके से पानी के साथ भी मिला लूँगी इसके बाद मैं इसे ढख के कम से कम आधा से एक घंटे तक अगर आपके बास टाइम होते एक घंटा तक भी हो के छोड़ दें इसको ट मैं इसे एक घंटे के लिए भीगो के छोड़ दूँगी मैं उसके बाद मैं इसके अंदर नमक और सब्जी मिलाऊंगी सॉल्ट और वेजिटेबल तो चलिए मैं एक घंटे के बाद इसे फूल जाएगा तब मैं आपसे मिलती हूँ अब यह विल्कुल रेडी हो चुका है एक घंटा हो चुका है अब मैं इसमें डाल दूँगी टेस्ट के हिसाब से नमक और साल्ट और साथ ही मैं डाल दूँगी कुछ कटे हुए कटी हुई सब्जिया है जो जिसको मैंने बिल्कुल बारी चॉप कर लिया है कट कर लिया है पेंस और गाजर है इन सबको मैं डाल जरूरत के हिसाब से मैं पानी डालूगे, ये क्यों कि फोल कर बिल्कुल गारा हो चुकई है मैं इसमें पानी मिलाऊंगे जितना जरूरत हो उसे हिसाब से पानी डालना है मैंने लगबग half cup के जितना पानी डाल दिया है और साथ ही मैं डालूँगी इसमें पिंच भर सोडा बेकिंग्स पाउडर है ये ताकि इडली जो है फलपी और सॉफ्ट बने अब मैं इन सभी को बिल्कुल अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी मैं मैंने इस इडली वेटर को बिल्कुल अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है बहुँद ज़्यादा रनी रखना बहुँद ज़्यादा पानी डालना है आप देख सकते हैं किस तरीके का वेटर बना हुआ है इस तरीके से ही बनाना है अब चलिए मैं इसे इडली मॉल्ड में डाल देती हूं मैंने इडली मॉल्ड को पहले से ही हलके से coconut oil से grease कर दिया हुआ है आपके पास जो भी cooking oil हो उसके साथ grease कर सकते हैं तो चलिए मैं इसको इडली बेटर को इडली मॉल्ड में डाल देती हूं मैंने सभी इडली मोल्ट के अंदर इडली बेटर को डाल दिया हुए है अब चलिए मैं इसे एस्टीमर के अंदर डाल देती हुए चलिए अंदर मैंने पानी डाल दिया हुए है पानी में आ चुका है अब मैं इस इडली मोल्ट को चलिए के अंदर डाल दूगी और मैं इस साथ से आठ विनर्ट तक इसे कुक होने दूटगी फूल फिले में कुक करना है लो या मीडियम नहीं करना है मैं 7-8 मिनट तक इसे कुक करने के बार मैं आपसे मिलती हूं इडली को कुक होते हुए लगबग 7-8 मिनट हो चुका है अब मैं इसे एक बच्चे कर लेती हूं यह बिल्कुल कुक हो चुका है 7-8 मिनट में आप देख सकते हैं अब मैं इसे गैस के फ्लेम को ऑफ कर दूँगी और इस एडली को मैं निकालकर साइट में रख लोगी ताकि यह ठंडा हो जाए इस तरह से यह बेटर बचा हुआ हुआ है इसका भी मैं बना कर रेडी कर लूँगी मैं जब यह हलका सा थंडा हो जाए उसके बाद मैं इसे do-modern करके आपसे मैं सरु करके मिलती हूँ जब इस इडली को do- bio करके सर्व कर दिया है अब यह खाने के लिए बिलकुल Ready हो चुका है आप जब भी इसे बना कर खाना चाहें, आप बना कर खा सकते हैं, आप देख सकते हैं, यह कितना soft, super spongy है, बहुत ही अच्छा बना हुआ और super healthy है, प्लीज आप इस रेसिपी को एक बार जरूर बना कर खाएं, मैंने इडली के साथ सर्व किया है, शामबर और थोरे से fruits के साथ तो इस तरीके से आप भी अपना breakfast plate तयार करें, और खाएं और healthy रहें, तो अगर आपको मेरी यह रेसिपी अच्छी लगे, तो प्लीज आप मेरे इस रेसिपी को एक like करें, मेरे इस channel को subscribe करें, तथा bell icon को भी ब्रेस करें, ताकि मेरी हर आने वाली एक नई और healthy recipe आप तक प प्सक्राइद कि आप दो आपूड़ है